तो दोस्तों, आज आपके साथ शेयर करी हूँ fried rice की रेसिपी। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Swad Expert में और मैं हूँ अदिति। तो ये जो आज fried rice की रेसिपी ना, बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है। तो चलिए बनाना कैसे है देखते हैं फटाफट से। यहाँ पर गैस के ऊपर मैंने रख दी है एक कढ़ाई और अब कढ़ाई में हम डालने वाले हैं तेल। चाहें तो आप इसे घी में बनाएं, तेल में बनाएं, जिसमें मन चाहे आपका उसमें बनाएं। तो गैस की फ्लेम को यहाँ पर मैंने कर दिया हाई और तेल को हम यहाँ पर गर्म होने देंगे। और जब तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाए तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ जीरा। तो आधा चम्मच यहाँ पर मैंने जीरे का यूज़ करा है। आप चाहें तो यहाँ पे कुछ तेज़ पत्ता या गरम मसाले डाल सकते हैं, मगर मुझे ये जो fried rice है ना, प्लेन अच्छे लगते हैं, बहुत ही डिलीशियस बनते हैं। और अब देखिए हमारा जो जीरा है वो यहाँ पर चटकने लगा है। और fried rice में कोई गरम मसालों की, लौंग, काली मिर्च, तेज़पत्ता की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सब्जियों से ही इसका जो स्वाद होता है ना बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा जो लहसुन है उसे बारीक बारीक काट करके मैंने डाल दिया है। लहसुन का टेस्ट जो है ना fried rice में गजब का लगता है दोस्तों। और अब इसमें हम डाल देंगे हमारा बिल्कुल बारीक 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 कटा हुआ अदरक। तो थोड़ा सा अदरक डालेंगे, इसका टेस्ट भी बहुत ही औसम लगता है। और जो लहसुन और अदरक होते हैं बहुत ज़्यादा जल्दी भुन जाते हैं। तो अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ दो प्याज। तो देखिए प्याज को मैंने थोड़ा सा मोटा मोटा काटा है, बिल्कुल बारीक हमें नहीं चाहिए यहाँ पर प्याज। तो प्याज को हम यहाँ पर चला लेंगे, थोड़ा सा भून लेंगे। जो प्याज हैं उन्हें हमें थोड़ा ना कच्चा कच्चा ही रखना है, हमें यहाँ पर इन्हें ब्राउन नहीं करना है, गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस ये थोड़े से हल्के से पक जाएं, बस उतना ही हमें यहाँ पर इन्हें भूनना है दोस्तों। तो चलिए अब करना क्या है, इसमें डालेंगे हम कुछ हमारी सब्जियां। तो यहाँ पर ली है मैंने फ्रेंच बीन्स। तो फ्रेंच बीन्स को देखिए इस तरीके से कुछ मैंने बड़े-बड़े पीसेस में काट लिया है, तो इसको डाल देंगे। फ्रेंच बीन्स को डाल रही हूँ पहले क्योंकि ये थोड़ी सी हार्ड होती है, इसको पकने में थोड़ा टाइम लगता है। तो चलिए फ्रेंच बीन्स के साथ ही एक और हार्ड सब्जी जा रही है, वो है गाजर। तो यहाँ पर आधा गाजर लिया था मैंने और इसको मैंने इस तरीके से स्लाइस में काट लिया है। तो बीन्स और गाजर को प्याज के साथ हम थोड़ा सा अच्छे से भून लेंगे। चलिए थोड़ा सा इसको भूनने के बाद इसमें हम डालने वाले हैं हरी मिर्चें। तो हरी मिर्चों को मैंने इस तरीके से थोड़ा सा लंबाई में काट लिया और इनके जो बीज थे ना, जो सीड्स थे, उनको मैंने हटा दिया है। और साथ में ही मैं डाल रही हूँ यहाँ पर एक टमाटर बारीक कटा हुआ। तो सारी सब्जियों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे प्याज के साथ।
तो देखिए कितनी बढ़िया लग रही है हमारी सारी की सारी सब्जियाँ, कितनी कलरफुल हैं। तो इसमें डाल देंगे हमारे कुछ मसाले, बस थोड़े थोड़े से ही। यहाँ पर हमने डाल दिया आधा चम्मच नमक और इसके साथ ही डाल रही हूँ मैं यहाँ पर लाल मिर्च। बस मसाले इतने ही चाहिए, हल्दी का मैं यूज़ नहीं करती हूँ fried rice में, क्योंकि जो fried rice का कलर वाइट वाला और सब्जियों का जो सब्जियाँ डलती है ना कलरफुल, उनका जो कलर होता है वो ही मुझे सबसे बेस्ट लगता है। तो यहाँ पर हमने गैस की फ्लेम को कम कर दिया और सब्जियों को अभी हम कवर कर देंगे और इनको थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। तो दो मिनट बाद देखिए, देख लेते हैं सब्जियों को। तो सब्जियाँ जो हैं वो थोड़ी सी यहाँ पर सॉफ्ट हो चुकी हैं। थोड़ा सा गाजर को अगर कट करके देखें तो इजीली कट रही है। इट मीन्स सब्जियाँ हमारी पहले के कंपैरिजन में काफ़ी सॉफ्ट हो गई हैं। तो अब इसमें हम डालेंगे यहाँ पर एक शिमला मिर्च। तो शिमला मिर्च बहुत ज़्यादा जल्दी गल जाती है, तो इसलिए मैं इसको डाल रही हूँ बाद में। बाद में डालने का रीज़न ये ताकि जो हमारे fried rice हैं उनमें इनका क्रंचीनेस बना रहे, इसलिए मैंने यहाँ पर कैप्सिकम को बाद में डाला है दोस्तों। और अब इसमें डालेंगे हम हमारे चावल। ये चावल ना मैंने दिन में बनाए थे और दिन में बनाए थे तो बच गए थे, तो अब शाम को तो कोई भी नहीं खाना चाहेगा, मगर हाँ मैंने fried rice बना दिया ना इस तरीके से, तो ये बचने वाले नहीं दोस्तों, मेरे लिए भी नहीं बचेंगे, सब खा जाएंगे इसे मांग मांग करके। <laughs> तो मैंने सोचा fried rice ही बना लेती हूँ और बना रही हूँ तो आपके साथ भी इस रेसिपी को शेयर करना तो बनता ही है ना। तो चलिए हमने चावलों को यहाँ पर डाल दिया है। अब बिल्कुल हल्के हाथों से, जैसे आपको हमेशा बताती हूँ, बिल्कुल इस तरीके से मेरे स्टाइल से, मतलब इस तरीके से करछी को हिलाते हुए हम सारी चीज़ों को, सब्जियों को, चावल को ना अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा जोर लगा लगा करके नहीं हिलाना है आपको, बिल्कुल हल्के हाथों से हम चावल को सब्जियों के साथ मिक्स कर लेंगे। देखिए कितना बढ़िया कलर लग रहा है इसका, वाइट और इसमें जो ग्रीन रेड सारी सब्जियां हैं ना, और इसमें डाल रही हूँ मैं थोड़ा सा सोया सॉस। Fried rice बन रहे हैं भाई, तो ये सारी चीज़ें तो इसमें थोड़ी बहुत जाएंगी ना। तो चलिए सोया सॉस डाल करके भी हम बिल्कुल हल्के हाथों से चावल को कर लेंगे मिक्स। और अब इसमें डालने वाली हूँ मैं जो स्प्रिंग अनियन होता है ना, हरा वाला जो प्याज होता है, वो डाला है मैंने। इसकी खुशबू, इसका कलर और इसका जो टेस्ट होता है ना, fried rice हो, मंचूरियन हो, चाउमीन हो, सब में बहुत ही अल्टीमेट लगता है दोस्तों। तो हो तो डालें, नहीं तो कोई इशू नहीं है, कोई मसला नहीं है, मगर डालने से इसका ना जो टेस्ट होता है ना बढ़ जाता है दोस्तों, यकीन मानिएगा। और अब इसमें मैं डालने वाली हूँ यहाँ पर ग्रीन चिली सॉस होता है ना जो, वो डाल रही हूँ। इससे भी बहुत बढ़िया एक टेस्ट आ जाएगा। जैसे जो हमारी चाइनीज़ रेसिपीज़ होती है ना, उनमें soya sauce, chilli sauce, red chilli sauce या ग्रीन चिली सॉस डलता है। तो मैंने यहाँ पर जो ग्रीन चिली सॉस होता है उसका एक चम्मच भर करके मैंने यहाँ पर डाल दिया है। और एक अब बहुत बढ़िया सी ट्रिक आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने लिया है पानी और पानी के कुछ छींटे आप इस तरीके से लगा दीजिए चावल में, पुलाव में, किसी चीज़ में भी, पोहे में। उसके बाद आप नोटिस करेंगे कि जो आ, हमने कुछ पानी के छींटे इसमें डाले हैं ना, आपकी जो आ, जो भी आप बना रहे हैं पोहा, पुलाव या मतलब fried rice, उनका लुक ही चेंज, मतलब उनमें जो सॉफ्टनेस आ जाएगी ना, जो एक मॉइस्ट बनेंगे, वो क्या ही बताऊँ। ये ट्रिक जो है ना मेरी छोटी बहन से ही मैंने सीखी थी। वो मतलब देखा था मैंने उसे इस तरीके से करते हुए और इस ट्रिक को मैं हमेशा ही फॉलो करती हूँ और वाकई कमाल की ट्रिक है ये। तो देखिए हमारे चावल कितने बढ़िया से, मतलब दिन के चावल हैं, सूखे सूखे नहीं लग रहे हैं सब्जियों से, और थोड़ी सी इस ट्रिक से ना ये चावल बहुत अच्छे खिले खिले बन गए हैं। तो बस दोस्तों तैयार है। मन तो कर रहा है कि अभी खा लूँ, मगर नहीं, सबसे पहले आपके लिए सर्व कर देती हूँ ना। तो ली है मैंने यहाँ पर एक प्लेट और सर्व कर लेते हैं हमारे बढ़िया से fried rice दोस्तों। देखिए गजब का लुक लग रहा है इनका, और रेसिपी अच्छी लग रही है तो फटाफट लाइक कीजिए और कमेंट करके मुझे बताइएगा दोस्तों कैसी लग रही है आपको मेरी रेसिपी। और अगर चैनल पे पहली बार आप आए हैं ना, मेरे चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करे बगैर मत जाइएगा, और बेल आइकन जो है, जो छोटी सी घंटी है ना, उसको भी आप हिट कर दें ताकि मेरी आने वाली जो वीडियोस है ना उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा सबसे पहले दोस्तों। तो लीजिए बिल्कुल तैयार हैं हमारे super tasty super healthy fried rice. तो देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं हमारे fried rice बन करके तैयार हैं दोस्तों आपके लिए। तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद आपका मेरे चैनल पर विजिट करने के लिए, मेरी वीडियोस को देखने के लिए। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा दोस्तों कैसी लग रही है आपको मेरी रेसिपी। Thank you.